हेलो स्टूडेंट, स्वागत है हमारे चैनल Bsc education lectures में। तो यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं bsc 2nd year maths 1st paper अमूर्त बीजगणित। ठीक है, यूनिट 5 है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके पहले हम और भी क्वेश्चन सॉल्व करवा चुके हैं, तो आप लोग वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। एंड, uh, वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ते, जो अपन को क्वेश्चन बोला गया कि क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो क्वेश्चन है एक क्षेत्र यानी कि एक फील्ड दी हुई है एफ प्लस डॉट में, यदि A upon B C upon D belongs to F, जहां B not equal to zero and D not equal to zero, तो सिद्ध कीजिए कि A upon B is equal to C upon D, A D is equal to B C, यानी इसको लेके चलना है और ये सिद्ध करना है, फिर इसको लेके चलना है और ये सिद्ध करना है। ठीक है, और सेकंड, अ, सेकंड अपन को सिद्ध करना है A upon B plus C upon D is equal to A D plus B C upon B D. अब देखो इसमें यहाँ पे अपन ने डायरेक्ट तिर्यक गुणा A D is equal to B C, लेकिन अपन को यहाँ पे सिद्ध करना है पूरे गुणधर्म लगा के, क्योंकि फील्ड जो होती है इसमें अपन का योग के सापेक्ष आबेली समूह होना चाहिए और डॉट के सापेक्ष अपना आबेली समूह होना चाहिए। तो जो आबेली समूह होता है उसके जितने गुणधर्म होते हैं उन गुणधर्म का यूज करके अपन को ये क्वेश्चन सॉल्व करना है। और आप लोग 20 में भी ये क्वेश्चन देख सकते हो, ये वाला क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व कर रहे हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि यूनिवर्सिटीज़ में पूछा गया है। सबसे पहले अपन को एक फील्ड दी हुई है, तो अपन, अपन फर्स्ट यहाँ पे सिद्ध करना है, यानी कि फर्स्ट जो अपन को सिद्ध करना है A upon D is equal to B upon, sorry A upon B is equal to C upon D, अपन को ये सिद्ध करना। और यहाँ पे अपन का B not equal to zero and D not equal to zero, तथा जो बी, अ, ए अपॉन बी और सी अपॉन डी है ये बिलोंग कर रहा है अपन के फील्ड को। ठीक है, ये अपन को दिया हुआ है, तो माना, अ, यहाँ पे लिख सकते हैं माना एफ कोई फील्ड है, एफ प्लस डॉट, यहाँ पे अपन डॉट के लिए करेंगे क्योंकि गुणन के सापेक्ष कर रहे हैं। ठीक है, तो देखो ए अपॉन बी और अपन को बोला क्या गया ए अपॉन बी और सी अपॉन डी बिलोंग कर रहे हैं अपन के एफ के, एफ में। तो यहाँ पे अपन क्षेत्र लेंगे एफ और डॉट क्षेत्र गुणन संक्रिया के लिए। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे अपन का, अ, प्लस के लिए कोई वो नहीं है, अपन को डॉ-, अ, डॉट वाला लेना है। तो एक क्षेत्र है, ये अपन का एक यहाँ पे क्षेत्र है। ठीक है, जब A upon B C upon D belong कर रहे हैं एफ को, इसका अर्थ ये है ए बी सी डी ये चारों बिलोंग कर रहे हैं अपन के एफ में। ठीक है, तब अपन को बोला ये लेके चल रहे हैं और ये सिद्ध कर रहे हैं, फिर इसको लेके चलेंगे और ये सिद्ध कर देंगे। ठीक है, ए क्योंकि ये वाला निशान लगा हुआ है तो अपन को दोनों लेके सिद्ध करना है, सी अपॉन डी। तो सबसे पहले अपन को जी देखो अपॉन में बी है, यहाँ वन की पावर होगी, इसको बी को ऊपर ले जाएंगे तो ए बी, क्योंकि यहाँ तिर्यक गुणा से तो अपन का डायरेक्ट आ जाएगा, लेकिन डायरेक्ट नहीं करना है, तो बी को ऊपर ले जाएंगे तो ए बी इनवर्स, यहाँ पे भी डी को ऊपर ले जाएंगे तो सी डी इनवर्स आ जाएगा। ठीक है, अब देखो दोनों साइड अपन मल्टीप्लाई कर देते हैं बी डी से, दोनों पक्षों में बी डी से गुणा करने पर।
वीडियो के एंड तक बने रहना और और आप लोग के लिए bsc 2nd year के और वीडियोस देखने के लिए प्लेलिस्ट पर जाइए, उसमें क्रम से क्वेश्चन सॉल्व करवाए गए हैं यूनिट बाय यूनिट। ठीक है, bsc 2nd year के फर्स्ट पेपर की प्लेलिस्ट पर। तो करते हैं, तो A B inverse into B D is equal to C D inverse into B D. ठीक है, अब देखो अगर अपन ब्रैकेट बनाने का, देखो अपन को पता है जो क्षेत्र होता है अगर वो डॉट संक्रिया में अपन का आबेली समूह हो रहा है तो उसका ब्रैकेट बनाने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। ठीक है, तो अपन यहाँ पे अगर ब्रैकेट अपन बीच में लगा लेते हैं, A B inverse into B हो जाएगा, ठीक है, और ये अपना डी हो जाएगा। यहाँ पे भी ऐसे ही करते हैं, तो सी डी इनवर्स बी, यहाँ पे अपन बीच में ब्रैकेट लगा लेते हैं और अपना ये हो जाएगा डी। ये कौन सा नियम है अपन का? साहचर्य नियम की ब्रैकेट बनाने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, साहचर्य नियम से आगे पीछे ब्रैकेट लगा दो तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। अर्थात देखो बी इनवर्स इंटू बी क्या हो जाएगा अपना ई हो जाएगा। ये कौन सा प्रतिलोम नियम है, अर्थात उसका अवयव और उसके प्रतिलोम का मल्टीप्लाई क्या होता है, एक तत्समक अवयव होता है। यहाँ पे भी अपन सी डी इनवर्स बी को अपन आगे ले लेते हैं और D inverse into D, B को आगे और डी इनवर्स इंटू डी बचेगा। यहाँ पे अपन प्रतिलोम नियम से, प्रतिलोम नियम से, ठीक है, तो देखो ये ई की वैल्यू गुणन संक्रिया में अपन तत्समक अवयव की वैल्यू वन लेते हैं, तो यहाँ पे वन रखेंगे तो ए डी आ जाएगा और यहाँ पे डी इनवर्स इंटू डी, ये भी अपना इसको सी बी को अपन बी सी लिख सकते हैं। ई की वैल्यू यहाँ पे भी वन रख देते हैं तो A D is equal to B C. अपन की फर्स्ट कंडीशन यहाँ पे सिद्ध हो गई। अब इसको लेके चलना है और अपन को A upon B is equal to C upon D सिद्ध करना है। तो इसके लिए अपन डी इनवर्स से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है, तो दोनों पक्षों में डी इनवर्स से मल्टीप्लाई करने पर, डी इनवर्स से मल्टीप्लाई करने पर यानी कि गुणा करने पर, अगर अपन डी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो देखो डी इनवर्स से, ठीक है, तो A D into D inverse हो जाएगा, यहाँ पे भी B C into D inverse हो जाएगा। तो देखो ए यहाँ पे भी अपन डी इंटू डी इनवर्स में वो ब्रैकेट लगा देते हैं, यहाँ पे भी बी सी डी इनवर्स हो जाएगा, तो D into D inverse E हो जाएगा, A E is equal to B D inverse और अपना ये सी डी इनवर्स अंदर मल्टीप्लाई में चल रहा है, ठीक है। तो गुणन में अपन ए की वैल्यू वन यानी ए बचेगा और बी को अपन जब इस साइड लाएँगे तो अपना बी इनवर्स हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, बी का पक्षांतर इस साइड कर देंगे, अभी वन की वैल्यू थी इस साइड ले आएँगे तो बी इनवर्स हो जाएगा और अपना ये सी डी इनवर्स बचा। अब देखो इसके लिए अपन ऐसे लिख सकते हैं ए अपॉन बी इनवर्स ऊपर लगा तो बी को जब नीचे लाएँगे तो प्लस वन में हो जाएगा और यहाँ पे भी सी अपॉन डी आ जाएगा। तो ये हो गया अपन का सिद्ध A upon B is equal to C upon D अर्थात A D is equal to B C. जब जे लेके चले तो जे सिद्ध कर दिया और जब ये लेके चले तो ये सिद्ध हो गया, यानी फर्स्ट अपन का सिद्ध हो गया। अब अपन चलते हैं सेकंड पर इसी के।
ठीक है, तो सेकंड है अपन को सेकंड सिद्ध करना A upon B plus C upon D is equal to अपन को सिद्ध करना B D is equal to A D plus B C. ठीक है, ये अपन को A D plus B C upon B D ये सिद्ध करना है।
कल परसों जाए हम गणेश
ठीक है, तो इसको अपन लेके चलते हैं आ, ये वाला, ठीक है, इसको लेके चलते हैं।
स्कूल के घर से बैठ गए थे।
ठीक है, तो इसको लेके चलते हैं A upon B plus C upon D is equal to A B को ऊपर ले जाएंगे तो इनवर्स हो जाएगा, प्लस सी डी को ऊपर ले जाएंगे तो डी इनवर्स हो जाएगा। देखो अब अपन को सिद्ध क्या करना है, ए के साथ डी, यानी कि अपन यहाँ पे एक तत्समक अवयव ई को ले, ए को लेके चलेंगे, यानी ए बी इनवर्स। तो डी इंटू डी इनवर्स ले सकते हैं क्या यहाँ पे, देखो D into D inverse E हो जाएगी, ई की वैल्यू वन हो जाएगी। और यहाँ पे अपन ने डी लिया है, अपन को चाहिए बी है तो बी इंटू बी इनवर्स वाला तत्समक ले लेंगे, डी इनवर्स। ठीक है, तो यहाँ पे अपन बी इंटू बी इनवर्स से मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब देखो ए डी को आगे ले लेते हैं और B inverse into D inverse ये हो जाएगा। यहाँ पे, यहाँ पे अपन साहचर्य नियम लगा दे रहे हैं। यहाँ पे भी सी बी को आगे ले लेते हैं और ब्रैकेट में बचेगा अपना D inverse into B inverse. देखो बी आगे ले लिया और D inverse into B inverse ये हो गया। अब देखो यहाँ पे अपन लिख सकते हैं साहचर्य नियम से, यानी कि अपन को सिर्फ यही नियम लगाने, आबेली समूह वाले नियम, तभी अपन को ये सिद्ध करना। वैसे तो अपन डायरेक्ट कर सकते थे लेकिन डायरेक्ट नहीं करना है यहाँ पे। अब देखो दोनों से अपन का क्या कॉमन आ रहा है, B inverse into D inverse आ रहा है। ठीक है, ए डी क्या बचेगा यहाँ पे, सी बी बचेगा, और दोनों से कॉमन कॉमन आ रहा है अपन का B inverse into D inverse. अब B inverse into D inverse है तो इसको अपन अपॉन में ले सकते हैं, तो ये प्लस में आ जाएंगे। ठीक है, A D plus C B upon B D हो जाएगा। देखो यही अपन को सिद्ध करना था, जो अपन लेके चले गए थे A B A upon B plus C upon D, ये हो गया अपन का प्रूव्ड that. तो वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर जितने भी आप लोग के डाउट हो तो आप लोग वीडियो प्लेलिस्ट में जाकर जरूर अपने क्वेश्चन देख लीजिएगा यूनिट फाइव के।